उत्तर परदेश में तीसरे चरण का मतदान खत्म हो गया मतदान के दौरान जस्वंत नगर में मत डालने पहुँचे सपा प्रतियाशी शिपाल यादव के काफले पर पत्थर बाजी हुई अलाकि इस पत्थर बाजी में शिपाल यादव को चूट नहीं आई बताया जा रहा है कि एटावा के जस्वंत नगर में मामुली बहस ने पत्थर बाजी का रूप ले लिया बताया जा रहा है कि बीजेपी और सपाकार खरताओं में पहले किसी बात को लेकर बहस हुई और उसके बाल दोनों गुटों की तरफ से पत्थर बाजी शुरू हो गई पत्थराव को लेकर जब अखलेश यादव से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि इस से लेकर मेरी कोई जानकारी नहीं है तो वहीं शुपाल ने बोलिंग बूत के पास हुई पत्थरबाजी को साज़ुष करार दिया है शुपाल यादव ने कहा है कि ये उनके विरोधियों की साज़ुष है उन्होंने कहा कि उन्हें कई दिनों से धंकी मिल रही है पत्थरबाजों से निपटने के लिए तदकाल मौके पर पुलिस फोर्स पहुँच गई शिपाल ने ये भी कहा कि हमने पूरा चुनाव जंता पर छोड़ दिया है जस्वंत नगड़ शेतर की जंता हमारा पूरा चुनाव लड़ रही है उन्होंने भी तरखाद को लेकर कहा कि सब ठीक है मेरी तरफ से कुछ ऐसा नहीं है शिपाल ने कहा कि जस्वंत नगड़ शेतर पहले नेता जी का शेतर रहा है और फिर मेरा रहा है नेता जी का शिर्वाद और साथ बहुमत की सरकार बनेगी वहें उन्होंने पार्टी के अन्य प्रतियाशियों के प्रचार को लेकर इस बारे में अभी कुछ सोचा नहीं है बताया जा रहा है कि जस्मन दगर में शोपाल बूद पर पहुंचे तबी बीजेपी के लोग वोहला करने लगे सफाके समर्थकों ने जब इस बात का विरोद किया तो बीजेपी समर्थकों ने पत्राब शूर कर दिया तीसरे चरण के मतदान के दोरान कई स्थानों पर इंसा की खबरे आई हैं उससे राज्य सरकार की सुरक्षा विवस्था पर सवाल खड़े हो गए नेशनल डेस्क टोटल न्यूज